Jammu Kashmir में आतंकवादियों को घुसपैठ कराने में अब Pakistan चीन की मदद ले रहा है। पी ओ के में इस वक्त कई चीनी कंपनियां एक्टिव हैं और उनकी मदद से एल ओ सी के पार मजबूत बंकर बनाए जा रहे हैं। लेकिन इस वक्त खुफिया एजेंसियों को आतंकवादी गुट जैश के एक बड़े कमांडर का ऑडियो टेप मिला है। इस टेप में ayodhya और Ram Mandir पर आतंकी हमले की धमकी दी गई है।
Ayodhya, Amarnath अब आतंकियों के रेडार पर हैं। छह दिन के अंदर वैष्णो देवी से लेकर Amarnath और Amarnath से लेकर ayodhya का ऐसा हाई अलर्ट हुआ है कि सुरक्षा एजेंसियों के सामने तीन बहुत बड़ी चुनौती खड़ी हो गई है। सबसे बड़े खतरे का अलर्ट ayodhya में Ram Mandir को लेकर जारी हुआ है। सुरक्षा एजेंसियों को दो चीज मिली है, एक है पोस्टर और दूसरी है एक ऑडियो क्लिप। इस पोस्टर पर उर्दू में लिखा हुआ है कि Ram Mandir को गिरा दिया जाएगा। ऑडियो क्लिप में क्या है वो भी गौर से सुनिए।
इंशाअल्लाह बाबरी मस्जिद की जगह जो तुम्हारा मंदिर बना हुआ है और वहां हमारे तीन साथी शहीद हुए हैं, इंशाअल्लाह इस मंदिर को गिराना हमारी जिम्मेदारी बन चुकी है।
इस ऑडियो क्लिप में आवाज किसकी है नहीं मालूम, लेकिन यह धमकी Pakistan के आतंकवादी गुट जैश की तरफ से बताई जा रही है, यानी वही आतंकी गुट जिसका सरगना मसूद अजहर है। मुमकिन है कि यह मसूद अजहर का ही कोई सीनियर कमांडर है। ऑडियो क्लिप में उन्हीं तीनों आतंकियों का जिक्र किया गया है जो दो हज़ार एक में हमले के इरादे से आए थे, लेकिन मारे गए।
सुरक्षा एजेंसी के एक आला अधिकारी ने बताया कि इस मंदिर को उड़ाने के लिए इस आतंकवादी संगठन ने अप्रैल दो हज़ार एक में भी अपने तीन आतंकवादियों को ayodhya भेजा था, लेकिन सटीक जानकारी के आधार पर लखनऊ और उसके आसपास सुरक्षा बलों की इन तीनों पाकिस्तानी आतंकवादियों से मुठभेड़ हुई, जिसमें तीनों पाकिस्तानी आतंकवादी मारे गए। खबर है कि अब ayodhya पर मंडराते खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार आतंकवादियों से निपटने वाले नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का ayodhya में एक हब बनाना चाहती है।
ayodhya में सुरक्षा को देखते हुए यहां नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का सेंटर बन रहा है। यह देश में एन एस जी का छठा हब होगा। इससे पहले चेन्नई, हैदराबाद, मुंबई और अहमदाबाद में एन एस जी के हब हैं। अब ayodhya में भी एन एस जी हब बनकर तैयार होगा तो उत्तर प्रदेश में आसपास किसी भी इमरजेंसी के लिए भी कमांडो ऑपरेशन जल्दी से जल्दी किया जा सकेगा। जैश की धमकी के बाद अभी ayodhya में जिन जगहों की सुरक्षा बढ़ाई गई है, उसमें Ram Mandir शामिल है, उसमें ayodhya का महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट है। ayodhya में सरयू घाट पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। सी सी टी वी से पूरे ayodhya की निगरानी की जा रही है। पुलिस के साथ पी ए सी भी जगह जगह तैनात है।
यदि ayodhya धाम क्षेत्र की सुरक्षा के संबंध में बात करें तो पूरे क्षेत्र को हमने विभिन्न एरियाज में विभाजित करके सीनियर राजपत्रित अधिकारियों के नेतृत्व में टीमों का गठन किया गया है, जिसमें हमारी विभिन्न जोन्स में हमारी सुरक्षा व्यवस्था तैनात है, जिसमें स्टेट पुलिस में हमारी डिस्ट्रिक्ट पुलिस के अलावा पी ए सी के भी हमको कई कंपनीज प्राप्त हुई हैं जिनको लगा करके सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है। जो हमारे जितने भी महत्वपूर्ण प्रतिष्ठान हैं, जो वाइटल इंस्टॉलेशंस हैं, उनके लिए अलग से सुरक्षा व्यवस्था की हमारी तैयारी है।
बाईस जनवरी को Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा के बाद ही नहीं, ayodhya पहले से आतंकवादियों के टारगेट पर रही है। दो हज़ार पाँच में भी ayodhya पर आतंकी हमले की साजिश हुई थी। पांच जुलाई दो हज़ार पाँच को लश्कर ने ayodhya में तब विवादित जगह पर हमला किया था। इस हमले में पांच आतंकी शामिल थे और पांचों को सुरक्षा बलों ने मार गिराया था। तब आतंकियों ने बारूद से भरी एक गाड़ी के साथ हमला किया था, लेकिन इस हमले को चौकन्ने सुरक्षाकर्मियों ने नाकाम कर दिया। अब इसी तरह की धमकी एक बार फिर सामने आई है। हालांकि दो हज़ार तेईस में भी ayodhya में धमाका करने की धमकी आई थी, लेकिन बाद में ये फर्जी साबित हुई थी। हालांकि इस बार आई ऑडियो क्लिप के बाद सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। जम्मू कश्मीर से दिल्ली और दिल्ली से ayodhya तक खुफिया एजेंसियों का नेटवर्क एक्टिव है।
जम्मू कश्मीर के वर्तमान हालातों को देखते हुए खुफिया और सुरक्षा अधिकारियों की एक उच्च स्तरीय बैठक केंद्रीय गृह मंत्रालय में हुई। चूंकि आने वाले इक्कीस जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू कश्मीर की यात्रा पर जा सकते हैं, लिहाजा वहां के हालातों पर खुफिया और सुरक्षा अधिकारियों की पैनी निगाहें हैं। इस दौरान Amarnath यात्रा की भी समीक्षा बैठक की गई और इस बैठक के दौरान बताया गया कि जम्मू के सांबा बॉर्डर से लगे अंतर्राष्ट्रीय सीमा बॉर्डर से Pakistan के आतंकवादियों द्वारा बड़े पैमाने पर घुसपैठ की गई है।
नौ जून को जम्मू कश्मीर के रियासी में हुए आतंकी हमले ने साफ कर दिया है कि आतंकवादियों के टारगेट पर कश्मीर से लेकर ayodhya तक बहुत से ठिकाने हैं। इसमें ayodhya ही नहीं, Amarnath यात्रा ही नहीं, बल्कि वैष्णो देवी जैसी कई और जगह आतंकवादियों के रडार पर हो सकती हैं। इन तीनों लोकेशन को लेकर इस वक्त गृह मंत्रालय काफी अलर्ट है। Amarnath यात्रा को लेकर सुरक्षा और जांच एजेंसियों के साथ गृह मंत्रालय ने अहम बैठक की है। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी के जम्मू कश्मीर दौरे पर भी सुरक्षा को लेकर समीक्षा की गई।
जो Amarnath यात्रा अब आने वाली है उसके लिए क्या इंतजाम किए गए हैं सिक्योरिटी के?
Amarnath यात्रा हम लोगों का एनुअल एक होता है इवेंट, बड़ा इवेंट है। इसमें पुलिस, सिक्योरिटी फोर्स, प्रशासन मिलकर फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। हम लोग के सफिशिएंट सी ए पी एफ की कंपनियां मिल गई है।
Amarnath यात्रा पर आतंकी हमले के अलर्ट के बाद सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम तेज हो गए हैं। Amarnath यात्रियों की सुरक्षा के अर्धसैनिक बलों की तैनाती की जाएगी, क्योंकि Amarnath यात्रा को फुल प्रूफ बनाना एक बड़ी चुनौती है।
सूत्रों के मुताबिक Amarnath यात्रा पर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S I किसी बड़ी साजिश को अंजाम दे सकती है, जिसको देखते हुए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। Amarnath यात्रियों की सुरक्षा के लिए पाँच सौ कंपनी अर्धसैनिक बल की तैनाती की जाएगी। Amarnath यात्रा को लेकर खबर यह है कि बड़े खतरे को देखते हुए इस बार यात्रा के लिए पाँच सौ से ज्यादा कंपनी फोर्स तैनात की जाएगी, जिसमें C R P F, B S F, I T B P की फोर्स होगी। पंजाब में मौजूद कई कंपनियों को अब वापस जम्मू भेजने की तैयारी है। इस फोर्स को चुनाव के दौरान तैनात किया गया था। रियासी में हुए आतंकी हमले के बाद अब Amarnath यात्रा रूट पर फोर्स की तादाद बढ़ाना जरूरी हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की फिर से जिम्मेदारी संभालने के बाद अमित शाह ने मीटिंग करनी शुरू कर दी है। गुरुवार को ही कई विभागों के प्रमुख से मिले और देश के हर एक कोने के बारे में अपडेट लिया है।
आतंकवादी अब सुरक्षा बलों की गाड़ियों के साथ साथ आम गाड़ियों को भी निशाना बना रहे हैं। इसीलिए उनतीस जून से शुरू होने वाली Amarnath यात्रा के लिए सुरक्षा के सारे इंतजामात किए जा रहे हैं। रियासी में हुए आतंकवादी हमले के बाद सुरक्षा एजेंसियों पे जबरदस्त दबाव है और इसीलिए Amarnath यात्रा को फुल प्रूफ बनाना सुरक्षा एजेंसियों के लिए एक बड़ी चुनौती है।
Amarnath यात्रा में श्रद्धालुओं को ले जाने की जिम्मेदारी रोडवेज बसों की होती है। यात्रा में रोज अस्सी से नब्बे बसें और बाकी गाड़ियां एक तरफ से जाती हैं। ऐसे में यात्रा के दौरान दो सौ से दो सौ पचास तक गाड़ियों का इंतजाम किया गया है। नौ जून को रियासी में हुए बस पर हमले को लेकर अब Amarnath यात्रियों की बसों को और ज्यादा सुरक्षा देने की जरूरत है।
खीर भवानी मेले के लिए सुरक्षा के सख्त इंतजाम किए गए। हालांकि A D G P law and order Vijay Kumar ने भी न्यूज़ एटीन इंडिया के साथ एक्सक्लूसिवली बात करते हुए कहा कि मल्टी लेयर सिक्योरिटी लगा दी गई और आप देख सकते हैं उसका सबूत ये भी है कि ड्रोन के जरिए भी यहाँ पे सर्वेलेंस की जा रही है। इस पूरे एरिया में ड्रोन ऑपरेट किया जा रहा है और चप्पे चप्पे पे निगरानी रखी जा रही है। और आप देख सकते हैं ड्रोन की पूरी फुटेज जो है वो यहाँ पे आ, मिल रही है और ड्रोन को हर साइड से घुमाया जा रहा है। यहाँ पे सी आर पी एफ हो, पुलिस हो और बाकी जो अन्य सुरक्षा बल हैं उनको यहाँ पे तैनात किया गया है।
कश्मीर घाटी में इस वक्त डेढ़ सौ से ज्यादा आतंकवादी एक्टिव हैं। इसमें सत्तर से अस्सी विदेशी बताए जा रहे हैं। बड़ा खतरा घाटी में ही नहीं बल्कि जम्मू क्षेत्र में भी है, क्योंकि यात्रा रूट तो यहीं से होकर कश्मीर घाटी तक पहुंचेगा।
जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पे सुरक्षा के जबरदस्त इंतजामात किए गए हैं, क्योंकि यही वो सड़क मार्ग है जहां से अमरनाथ यात्री जम्मू, जो कि सबसे पहला बेस कैंप है, यहां से श्रीनगर के लिए रवाना होते हैं। और जो दोनों रास्ते हैं, चाहे वो बालतल हो या पहलगाम, वहां तक पहुंचने के लिए इसी रास्ते, इसी हाईवे का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे में सुरक्षा एजेंसियों का दावा है कि न सिर्फ नेशनल हाईवे बल्कि जो ट्रांजिट कैंप है जहां पे अमरनाथ यात्री रहते हैं, रात भर ठहरते हैं और उसके बाद अपना जो यात्रा है शुरू करते हैं, वहां भी जबरदस्त सुरक्षा के इंतजामात किए गए हैं।
इस वक्त जम्मू, रजौरी और जम्मू पठानकोट हाईवे पर अलर्ट का ऐलान है। चार आतंकी हमलों के बाद जम्मू के सभी बड़े मंदिरों और सेना के कैंप पर आतंकी हमले का अलर्ट जारी है। आतंकियों का इरादा साफ है, वो ayodhya पर भी हमला करना चाहते हैं, वो अमरनाथ यात्रा को टारगेट करना चाहते हैं। ये जगह अब आतंकवादियों के रेडार पर है। जम्मू कश्मीर के कठुआ में मारे गए आतंकियों से कुछ ऐसी चीजें बरामद की गई हैं जिससे एक बड़ी तैयारी के बारे में पता चलता है। इसमें माइक्रो सैटेलाइट फोन मिला है जो अक्सर पाकिस्तानी सेना इस्तेमाल करती है। मारे गए आतंकी इसी माइक्रो सैटेलाइट फोन से Pakistan में बैठे हैंडलर से संपर्क साधे हुए थे। इस वक्त जम्मू के कई इलाकों में सर्च ऑपरेशन जारी है। डोडा और आसपास भी निगाह रखी जा रही है। डोडा के कोटा टॉप की।
और इस।